Welcome back. आप देख रहे हैं Bano Apna Finance Minister और इस शो में निवेश की तो हम बात करते ही हैं, लेकिन इंश्योरेंस की भी बात करते हैं। और इंश्योरेंस, आप कोई भी फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी अपने लिए अपना ले, बिना इंश्योरेंस के आप आगे बढ़ेंगे ही नहीं, आपको बढ़ना ही नहीं चाहिए, क्योंकि खुद की सुरक्षा और अपने परिवार की सुरक्षा सबसे पहला कदम होता है। आप अगर फाइनेंशियल प्लानिंग की शुरुआत करना चाहते हैं या अपने आप को किसी भी तरह के फाइनेंशियल रिस्क से बचाना चाहते हैं, तो इसीलिए आज हम बात करने वाले हैं claim settlement के गणित की। चर्चा में ये शब्द बहुत बार आता है, आप इंश्योरेंस पॉलिसीज़ खरीद रहे हो तो फिर ये एक इंपॉर्टेंट फीचर माना जाता है कि इसको देखकर आपको खरीदनी चाहिए, वन ऑफ the features होता है ये कोई भी इंश्योरेंस कवरेज को खरीदने से पहले। लेकिन क्या इसका मतलब होता है? कई बार लोगों को लगता है कि किसी भी Insurance company का अगर claim settlement ratio कम है बाकियों के मुकाबले तो वो अच्छी नहीं है। Claim settlement का रेशियो बनता कैसे है और अगर ये कुछ कंपनियों में ख़राब है तो ये किस वजह से ख़राब है, ये कितना अहम होता है पहलू कोई भी इंश्योरेंस कवरेज को खरीदने से पहले। Manju Dhake, senior VP यहाँ पर senior VP insurance one finance हमारे साथ जुड़ी हुई हैं और इस पर बातचीत करेंगी। आ, मंजू, बहुत अरसे के बाद आपसे बातचीत हो रही है, धन्यवाद समय निकालने के लिए और स्वागत है आपका Bano Apna Finance Minister में। आ, तो claim settlement ratio क्या होता है जब हम इंश्योरेंस पॉलिसीज़ खरीदते हैं? आ, आसान भाषा में ज़रा समझाइएगा, लोग इसको काफ़ी इंपॉर्टेंस देते हैं जब खरीद रहे हों अपने लिए कोई भी कवरेज।
हम्म। बिल्कुल, claim settlement ratio से जाने से पहले मैं ये बताऊंगी कि कोई भी दर्शक, पॉलिसी धारक जब कोई भी पॉलिसी खरीदता है तो वो एक एग्रीमेंट होता है एक पॉलिसी धारक के बीच में और एक Insurance company के बीच में, इसी चीज पे कि जो भी मुझे लॉस होगा या जो भी कवरेज मैं ले रहा हूँ, फिर वो मेरी लाइफ प्रोटेक्शन है टर्म इंश्योरेंस के अंदर या मेरी हेल्थ प्रोटेक्शन है मेडिकल से जुड़ी हुई, तो वो कंपनसेशन Insurance company मुझे देगी भरपाई। तो वही claim settlement ratio होता है। एक सरल भाषा में अगर मैं बताऊं कि मान लीजिए एक Insurance company के पास 100 पॉलिसियों का क्लेम आया और उसमें से अगर उन्होंने 90% पॉलिसी धारकों को क्लेम दिया, मतलब उस कंपनी ने 90% क्लेम भरपाई की, मतलब claim settlement ratio उनका 90% होता है। और ये कहा गया है कि जितना claim settlement ratio ज्यादा है वो कंपनी काफी रिलायबल है आपके क्लेम्स को सेटल करने के लिए।
राइट, तो आ, ये claim settlement ratio काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, ये हम सब जान गए हैं, आपने बताया अभी अभी, और कैसे बनता है, कैसे खड़ा होता है, इसका मतलब क्या है वो आपने समझाया। लेकिन आ, क्या ये इतना इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि मैं इसके बिना पर ही जो है इंश्योरेंस खरीदूं अपने लिए? क्या ऐसा करना चाहिए? क्या उस बेसिस पे हमें निर्णय लेना चाहिए?
बिल्कुल, ये एक वन ऑफ द फैक्टर है कि अगर मैं अ, कोई भी पॉलिसी धारक अगर कोई भी पॉलिसी खरीदना चाहता है, वो फिर वो लाइफ की पॉलिसी हो या हेल्थ इंश्योरेंस हो, ये एक अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे हमने अ, अभी एग्जाम्पल दिया कि क्लेम्स बाय नंबर्स ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैसे ही है क्लेम्स बाय अमाउंट कि कितना बेनिफिट कंपनी ने पे किया। मान लीजिए अगर स-, मेरे पास ह-, 100 करोड़ का क्लेम आया एज एन Insurance Company, तो मैंने कितना उसमें से क्लेम की भरपाई की। अगर मैंने 90 करोड़ पे किया है तो वही हिसाब है claim settlement ratio का। अब इंडस्ट्री की हम बात करें तो 2020 टू 23 के आंकड़े अगर मैं बताऊं तो average claim settlement ratio number of policies के हिसाब से ninety eight point, uh, you know, uh, four five percent है। इसका मतलब ये है कि एज एन इंडस्ट्री 98% के क्लेम्स पे किए गए हैं बाय नंबर ऑफ पॉलिसीज। तो ये दो तो वन ऑफ द फैक्टर हैं अगर आपको कोई भी पॉलिसी सिलेक्ट करनी है, बट सिर्फ यही फैक्टर नहीं होना चाहिए। अगर मैं हेल्थ इंश्योरेंस की बात करती हूँ तो वहाँ पे, अ, मुझे क्या वैल्यू फॉर मनी मिलता है, मेरे मस्ट लुक फीचर्स क्या हैं, अ, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कि रूम रेंट की भरपाई कैसे होगी, रूम रेंट क्या है, नो क्लेम बोनस मुझे क्या मिलेगा। सो ये कुछ बहुत अहम पहलू हो जाते हैं प्रोडक्ट फीचर्स के अंदर। वैसे ही क्लेम्स के अंदर जब हमने बात करी claim settlement ratio की बाय अमाउंट बाय, अ, नंबर्स, उसके आसपास आपने ये भी देखना चाहिए कि एजिंग ऑफ क्लेम कितनी है, कितना जल्दी, अ, क्लेम सेटल किया जा रहा है, 30 दिन के अंदर, 2 महीने के अंदर, ये भी एक अहम पहलू है। वैसे ही इनकर्ड क्लेम रेशियो और एक, अ, पहलू बन जाता है, एक पैरामीटर बन जाता है जो कि ये बताता है कि जितना प्रीमियम कंपनी के पास है उसमें से वो कितना क्लेम की भरपाई कर पा रहे हैं। एक फाइनेंशियल हेल्थ अगर आपको जाननी है, अ, एक क्लेम के बारे में, एक Insurance Company के बारे में, तो वो भी एक पहलू है। एंड प्राइस और हर एक की अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से है। तो ये तीन मुख्य पहलू हो जाते हैं जब आप एक हेल्थ इंश्योरेंस, अ, you know, अ, कवर लेना चाहते हैं अपने लिए। वही हमारी भी कोशिश होती है वन Finance के स्कोरिंग एंड रैंकिंग पे भी हमने इसी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए बहुत ही आसान भाषा में एक इन्फॉर्म डिसीजन मेकिंग के लिए you know पॉलिसी धारकों के लिए, अ, you know एक क्वांट रिसर्च बेस्ड हमने बनाया हुआ है स्कोरिंग एंड रैंकिंग पहलू पॉलिसी धारक देख सकते हैं। वही अगर हम बात करें टर्म इंश्योरेंस की तो ये तो तीन पैरामीटर हैं ही हैं, बट इसके आसपास एक फाइनेंशियल रेशियोज, कंपनी का सॉल्वेंसी कितना है, अ, परसिस्टेंसी रेशियो कितनी है, या फिर कमीशन रेशियो कितना है, यही ये भी बहुत अहम पहलू बन जाता है। तो सिर्फ क्लेम एक ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, बट उसके साथ साथ पॉलिसी धारक ये भी पहलुओं पे ध्यान दे सकते हैं।
आ, मैं भूल गई थी कि मंजू एक ऐसी हमारी एक्सपर्ट हैं जिनको आप एक सवाल पूछो तो वो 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 360 डिग्री कवरेज पूरी कर देती हैं और काफ़ी सारे पहलू एक ही जवाब में जो है आ, आ, कवर कर लेती हैं। तो मेरा काम बहुत कम हो जाता है मंजू आपके केस में जब, क्योंकि सवाल ज़्यादा बचते नहीं हैं मेरे पास। लेकिन फिर भी पूछना चाहूँगी मैं, कुछ आपने रैंकिंग की बात कही तो ऐसे कुछ कंपनियों की claim settlement ratio की डिटेल्स क्या आप साझा कर पाएंगी हमारे दर्शकों के पास कि किसकी अच्छी है, किसकी कम है और इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? रिजेक्शन तो होता ही होगा, इसीलिए ही क्लेम सेटल नहीं होते हैं। रिजेक्शन के पीछे भी वजह क्या हो सकती है? पौधा पॉलिसी धारक की गलती है या कंपनियां यहाँ पर गलत चूक में है, ऐसे ऐसा कोई डेटा भी निकल कर आया है या ऐसी भी किसी भी तरह की एनालिसिस जो होती हो?
सो claim settlement ratio हर एक कंपनी का उनके जो पब्लिक डिस्क्लोजर्स हैं वहां पे भी मिलती हैं और एक ओवरऑल पिक्चर आपको आईआरडी के एनुअल रिपोर्ट्स में भी मिलती है। तो अगर मैं कुछ आंकड़ों की बात करूं तो top life insurance companies claim by numbers अगर मैं बताऊं तो जैसे मैक्स लाइफ का 99.51% है, एचडीएफसी लाइफ का 99.3%, सो ये सेकंड पोजीशन पे है। अगर तीसरे बताऊं एगॉन लाइफ जो अभी बंधन लाइफ के नाम पे हैं, सो 99.37%। वैसे ही ईडलवाइज, भारती या टाटा की मैं बात करूं तो 99.01% क्लेम्स हैं उनके बाय नंबर्स। जब हम बात कर रहे थे क्लेम्स बाय बेनिफिट की, अमाउंट की भरपाई कितनी कही है, तो टॉप पोजीशंस पे अगर आप देखेंगे तो अगेन एगॉन लाइफ जैसे जिसको अभी हम बंधन लाइफ इंश्योरेंस बताते हैं, 99.37% बाय you know amount है। फिर अवीवा है, भारती एक्सा है, ये 98% एवरेज पे हैं। वहीं एचडीएफसी लाइफ के by amount 96.51% and Max Life में 94.64%, टाटा में 94.542% है। ये हो गई लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों की बात। वहीं अगर हम जनरल इंश्योरेंस कंपनीज के claim settlement ratio के आंकड़े देखें तो न्यू इंडिया 98%, आदित्य बिरला और एचडीएफसी अर्गो 95.64% और 94.42% है। अब ये उनके हो गए claim settlement ratios के आंकड़े और ये कहाँ पाए जाते हैं, ये पब्लिकली अवेलेबल है इंफॉर्मेशन। अब जैसे आपने कहा कि क्लेम्स रेप्यूडिएट यानी कि क्लेम रिजेक्शन क्यों होते हैं या क्यों करती है कंपनी, तो दो तरीके हैं उसके। एक, अगर Insurance company को लगता है कि ये बहुत ही इनवैलिड क्लेम है, उस टाइम पे वो क्लेम्स को रिजेक्ट करती है। दूसरी चीज, रिजेक्शन की रीजंस ये हो सकती हैं कि कोई मटेरियल डिस्क्लोजर होगा, जैसे प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेस हैं या इनकरेक्ट डॉक्यूमेंटेशंस हैं, उसकी वजह से भी क्लेम रिजेक्ट होते हैं। अब एक छोटा कुछ सिनेरियोज मेरे सामने आए थे कुछ कस्टमर्स के कि क्लेम डिले हुआ, क्यों डिले हुआ कि चेक में उनका नाम जो पॉलिसी में है वैसा नहीं था। ये छोटी छोटी चीजें भी हैं जो डिले करती हैं, जो आम जनता को नहीं पता होती कि क्या पॉसिबल रीजंस है और क्या यू नो सतर्कता वहाँ पे रखनी चाहिए। तो ये दोनों तरफ से हैं, अगर क्लेम इनवैलिड है तो Insurance Company उसको रिजेक्ट करती है क्योंकि वो पॉलिसी के कंडीशंस में फिट नहीं बैठता है। But at the same time incorrect documentation या प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेस या कोई ऐसा मटेरियल डिस्क्लोजर होगा जिसकी वजह से क्लेम्स रिजेक्ट होते हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। आ, मंजू, आप हमारे साथ बने रहें। Claim settlement के गणित पर फिलहाल इस चर्चा को तो हम यही समाप्त कर रहे हैं, हालांकि सवाल अभी और भी हैं, लेकिन आने वाली पेशकश में हम ज़रूर इसको भी कवर करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के उस पार ही हम इंश्योरेंस का जो टॉपिक है उसे कंटिन्यू कर रहे हैं, उसको बरकरार रखेंगे, लेकिन मुद्दा दूसरा है। मुद्दा ये है कि अब अगर आप अस्पतालों में जा रहे हैं इलाज करवाने के लिए, भर्ती हो रहे हैं, तो अब इनकी एक नई शरारत सामने आ गई जिसकी वजह से इलाज महंगा हो रहा है। क्या है ये आ, महंगे इलाज का माया जाल? इस पर बातचीत करेंगे इस ब्रेक के बाद।